प्यारे बच्चों, पहले इस DICTATION के कठिन शब्द करने हैं, तत्पश्चात ट्रायल DICTATION, फिर मेन DICTATION। इस DICTATION में इंग्लिश वर्डों का ज़्यादा प्रयोग किया गया है। यस, ट्रायल DICTATION दो मिनट की होगी। Yes, trial DICTATION start. एक समय की बात है कि कबूतरों का एक दल आसमान में भोजन की तलाश में उड़ता हुआ जा रहा था। विराम। गलती से वह दल भटक कर ऐसे प्रदेश के ऊपर से गुजरा जहां भयंकर अकाल पड़ा था। विराम। कबूतरों का सरदार चिंतित था। विराम। कबूतरों के शरीर की शक्ति समाप्त होती जा रही थी। विराम। शीघ्र ही कुछ दाना मिलना जरूरी था। विराम। दल का युवा कबूतर सबसे नीचे उड़ रहा था। विराम। भोजन नजर आने पर उसे ही बाकी दल को सूचित करना था। विराम। बहुत समय उड़ने के बाद कहीं वह दल सूखाग्रस्त क्षेत्र से बाहर आया। विराम। नीचे हरियाली नजर आने लगी तो भोजन मिलने की उम्मीद बनी। विराम। युवा कबूतर और नीचे उड़ान भरने लगा। विराम। तभी उसे नीचे खेत में बहुत सा अन्न बिखरा नजर आया। चाचा, नीचे एक खेत में बहुत सारा दाना बिखरा पड़ा है। विराम। हम सबका पेट भर जाएगा। विराम। Yes, main DICTATION start. संगठन की सुदृढ़ता के लिए हर एक सदस्य को निजी महत्वाकांक्षा को त्याग कर सहयोग और सहकार के साथ चलना पड़ता है। विराम। अर्थात हमारा हृदय मन और संकल्प एक जैसे हों, जिससे हमारा संगठन कभी भी न बिगड़े। विराम। पैरा। संगठन, सहयोग और मैत्री भाव स्वस्थ समाज के आवश्यक अंग हैं। विराम। समाज में हर प्रकार के व्यक्ति होते हैं। विराम। मूर्ख, विद्वान, रोगी, स्वस्थ, नास्तिक, आस्तिक, भोगी, त्यागी आदि परस्पर विरोधी प्रकृति के व्यक्ति चारों ओर दिखाई देते हैं। विराम। प्रत्येक मनुष्य का दृष्टिकोण, विचार, अनुभव, अभ्यास, ज्ञान, स्वार्थ, रुचि एवं संस्कार अलग-अलग होते हैं। विराम। इसलिए सबका सोचना एक प्रकार का नहीं हो सकता। विराम। ऐसे में यह आवश्यक है कि हर व्यक्ति दूसरे के प्रति सहिष्णु एवं उदार हो। विराम। जरा सा भी मतभेद रखने वाले को मूर्ख, अज्ञानी, दुराग्रही, दुष्ट या विरोधी मान लेना उचित नहीं। विराम। सहिष्णुता ही संगठन का प्राण है। विराम। इसी के आधार पर समाज में सबके हृदय, मन और संकल्प एक ही दिशा में चलते हैं तथा हर क्षेत्र में उन्नति होती है। विराम। पैरा। असहिष्णुता के समाज में धोखा, विश्वासघात, क्रोध, वैमनस्य आदि बुराइयां जन्म लेती हैं और अराजकता का वातावरण बनता है। विराम। चारों ओर दादागिरी, गुंडागिरी, छल, प्रपंच का भय समाज में बना रहता है। विराम। जनजीवन असुरक्षित एवं अशांत हो जाता है। विराम। आज सर्वत्र यही दिखाई दे रहा है। विराम। पैरा। संगठन का अत्यंत सुंदर आदर्श हमें भगवान शिव शंकर के जीवन में मिलता है। विराम। अंधे, लंगड़े, कोढ़ी, रोगी सभी को एक समान मानकर अपने साथ रखने की सामर्थ्य उन्हीं में थी। विराम। सर्प के समान दूसरों को डसकर उनका अहित करने की कुभावना से ग्रसित लोगों को भी उन्होंने अपने वश में रखा था और अपने गले का हार बना लिया था। विराम। इस प्रकार विभिन्न एवं विपरीत प्रकृति के व्यक्तियों को भी एक सूत्र में बांधकर समाज के लिए उपयोगी बना देने का संकल्प उन्होंने चरितार्थ किया। विराम। स्वयं नंगे रहे, भस्म लपेटे रहे, अपनी आवश्यकताओं को न्यूनतम स्तर पर रखा, सबके कल्याणार्थ विश्व भी पी लिया और साथ ही समाज के हर वर्ग में सहयोग, सहकार एवं सहिष्णुता की भावना को भी प्रतिष्ठापित किया। विराम। पैरा। समाज व परिवार की सर्वतोमुखी प्रगति के लिए यह आवश्यक है कि लोग दूसरों के विचारों को भी महत्व दें, अच्छी बातों को मानें और गलत बातों का प्रतिकार करें। विराम। आपसी सम्मान एवं सहिष्णुता में ही संगठन की शक्ति निहित है। विराम। पैरा। हम देखते हैं कि चोर, डकैत, बदमाश अपना संगठन कितना सुदृढ़ रखते हैं। विराम। कोई भी किसी प्रकार का मतभेद नहीं करते और एक ने जो कह दिया वही दूसरे जी जान से पूरा करते हैं। विराम। कारण यह होता है कि उन्हें अपने नेता का भय रहता है। विराम। यदि वे विरोध करें असहयोग करें तो सरदार जान से मार सकता है। विराम। परंतु हम अपने नेता को, सरदार को बिल्कुल भूल गए हैं। विराम। हमारा नेता और सरदार है सर्वशक्तिमान परमेश्वर। विराम। वह भी दंड दे सकता है, देता भी है। विराम। इस तथ्य की अनदेखी करने से ही संसार में सारी बुराइयां जन्म लेती और फलती फूलती हैं। विराम। पैरा। हमारे विद्वानों में, समझदारों में ब्राह्मण तत्व की कमी आ जाने का यही परिणाम है। विराम। नेक्स्ट पैरा। आगामी कुछ वर्षों में कंपनियां लाभांश की पूर्णतया उपेक्षा नहीं कर सकेंगी। विराम। निवेशक एक अच्छी आय की अपेक्षा करते हैं तथा वर्णित लाभांश नीति का आश्वासन भी मांगते हैं। विराम। यद्यपि भारत में कुछ कंपनियां ऐसी अवश्य हैं जिन्होंने विगत पाँच वर्षों में लाभांश का अनुकूलतम भुगतान किया है। विराम। पैरा। हालांकि लाभांश की मात्रा नियमित रूप में घटी है और जिसका 800 कंपनियों में औसत लाभांश 1.1 प्रतिशत है। विराम। ये कंपनियां विभिन्न बीएसई तथा एनएसई के आकार के भाग की सूचक है। विराम। केवल लाभांश की मात्रा ही कम नहीं हुई है, बल्कि इस सूची में एक भी कंपनी ऐसी नहीं है जिसने पिछले किसी भी पाँच वर्षों में लाभ वृद्धि के साथ लाभांश की मात्रा को बढ़ाया हो। विराम। पैरा। इस समुदाय की कंपनियों में जिन्होंने विगत वर्षों में नियमित भुगतान की मात्रा में वृद्धि की है, उनमें बहुत सी बहुराष्ट्रीय कंपनियां सम्मिलित हैं।
जिन्होंने पूंजी पर ऊंची दर से लाभ अर्जित किया है विराम। इन कंपनियों में AstraZeneca pharma, Nestle India, Hindustan Lever, Clariant, Pfizer, GlaxoSmithKline Consumer and Cummins India आदि ने अंशधारियों को दे लाभांश की राशि में वृद्धि की है विराम। यद्यपि इन कंपनियों का विकास बनावटी प्रतीत नहीं होता है विराम। कुछ भारतीय कंपनियां जैसे automotive Oxyz, Ranbaxy Labels, Hero Honda Motors, Asian Paints, Thermax तथा कुछ बैंकिंग एवं नॉन बैंकिंग कंपनियां आगे बढ़ी हैं तथा इनका विकास भी काफ़ी तीव्र गति से हुआ है तथा लाभांश घोषणाओं ने भी संभावनाओं के अनुसार निराश नहीं किया है विराम। पैरा। ऐसी कंपनियां जिन्होंने लाभ तो कमाया है लेकिन लाभांश की घोषणा नहीं की है, उनमें ई सर्व, Kaynes software, Sesa Goa, Tata Motors, Moser Baer, A B C Mahyco, Aztec software, Havells India, Amtek India तथा स्टरलाइट इंडस्ट्रीज सम्मिलित है विराम। यह एक संकेतात्मक सूची है विराम, लेकिन इसमें और भी कई कंपनियां सम्मिलित हैं विराम। लाभांश भुगतान अनुपात दर्शाई गई कंपनियों में 20 प्रतिशत से भी कम ही है विराम यद्यपि नियोजक लाभांश में वृद्धि चाहते हैं तथा वर्णित लाभांश नीति की आवश्यकता को महसूस करते हैं विराम। आय की मात्रा पीई मूल्य आय अनुपात के विपरीत आज लगभग छः प्रतिशत है विराम। यदि भुगतान पे आउट अनुपात को चालीस प्रतिशत तक बढ़ा दिया जाए तो लाभांश की मात्रा लगभग दो पॉइंट पाँच प्रतिशत बढ़ सकती है विराम। That's all.